अस्सलाम वालेकुम and welcome to Cooking Secrets Online. जी तो व्यूअर्स, आज मैं आप सबके साथ मज़ेदार mutton चांपों की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये रेसिपी भी बहुत सिंपल और बहुत इजी है। चूँकि Bakra Eid करीब है, इसलिए आप ये रेसिपी ज़रूर ईद पर ट्राई कीजिएगा। चलें अब हम इसके इंग्रेडिएंट्स और इसकी रेसिपी की तरफ आते हैं। जी तो व्यूअर्स, इसके लिए आपको चाहिए एक किलो बकरे की चांपें, आधा किलो दही, दो टेबलस्पून लहसुन का पेस्ट, एक टेबलस्पून नमक, एक टेबलस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, एक टेबलस्पून सफ़ेद ज़ीरा, आधा टेबलस्पून खुश्क धनिया पाउडर, दो से तीन आप सब्ज़ मिर्चें ले लें और उनको आप इस तरह से कूट लें। इसके साथ साथ आपको चाहिए दो अदद अंडे। चलें अब हम रेसिपी की तरफ आते हैं। दही में आप तमाम मसाले शामिल कर दें, यानी आप सबसे पहले इसमें नमक, फिर कुटी हुई लाल मिर्च, उसके बाद आप इसमें सफ़ेद ज़ीरा और खुश्क धनिया पाउडर शामिल कर दें। इन तमाम मसालों को आप शामिल करने के बाद दही में अच्छी तरह से मिक्स कर लें। ये देखें, इस तरह से आप तमाम मसालों को दही में ऐड करके एक मिक्सचर बना लें। देचकी में आप चांपें जो हैं वो सारी डाल दें। उसके बाद आप जो लहसुन का पेस्ट है वो हाथों की मदद से तमाम चांपों पर अच्छी तरह से लगा दें। अब आप जो कुटी हुई सब्ज़ मिर्चें हैं वो भी आप इसमें शामिल कर दें और उसके बाद आप जो दही और मसालों का मिक्सचर है वो भी इस देचकी में डाल दें। अब आप इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लें। हल्के चूल्हे पर आप इनको तकरीबन एक से डेढ़ घंटे के लिए दम पर रख दें। इनको आपने इतनी देर पकाना है कि जब तक कि तमाम पानी खुश्क ना हो जाए और चांपें गल ना जाएं। जी ये देखिए, मैंने तकरीबन एक घंटे के बाद इसको खोला है तो अभी भी इसमें कुछ पानी बाकी है, यानी तमाम पानी खुश्क नहीं हुआ, इसलिए मैं इसको थोड़ी देर के लिए दोबारा दम पर रख दूँगी। जी व्यूअर्स, ये देखें अब इसका सारा पानी खुश्क हो चुका है और चांपें भी गल चुकी हैं। ये देखें, जो दोनों अंडे हैं अब आप उनको अच्छी तरह से बीट कर लें। ये देखें इस तरह, और एक एक करके आप जो चांप चांपें हैं उनको एक एक करके इस अंडे में डिप करें और गरम ऑयल में फ्राई कर लें। ये देखें, ये चांपें अब फ्राई हो रही हैं। इनके आप साइड चेंज करें, यानी पहले एक साइड फ्राई करें फिर दूसरी साइड। चांपों को आपने इतनी देर फ्राई करना है जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन कलर की ना हो जाएं। ये देखें, ये चांपें ज़बरदस्त रेडी हो चुकी हैं।
इन चांपों को अब आप चाहें तो डिनर, लंच, टी टाइम किसी भी टाइम पर इसको आप सर्व कर सकती हैं। ज़रूर आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। I am sure आप सबको बहुत अच्छी लगेगी। Thank you for watching this video. Take care. अल्लाह हाफिज़।